चलिए एक बार फिर से स्वागत है आपको Akashi academy में, बने रहिए मेरे साथ, मैं भी हूं आपके साथ। जी हाँ, आज जिस बिंदु पर बात करने जा रहे हैं वह बिंदु है दिगंत भाग टू काव्यखंड पाठ दस रघुवीर सहाय द्वारा। यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि रघुवीर सहाय, ये जो यहाँ पर असली इनके कुछ चित्र देखने को मिल रहा है और इनके द्वारा जो भी हम आज इसमें अध्ययन करेंगे वह इनके जीवन के बारे में सबसे प्रथम देखेंगे। यहाँ पर जो है ना इनके जीवन के बारे में, इनकी जीवनी जो है ना, यानी इनके जीवनी के बारे में थोड़ा देखेंगे, ये अपने जीवन कैसे क्या ना व्यतीत किए हुए हैं। उसके बाद में इनके द्वारा रचित जो है ना काव्य के तरफ चलेंगे अधिनायक। चलिए तो सबसे पहले इनके जीवन के बारे में जान लेते हैं। यहाँ पर देखने को मिल रहा है जन्म, अर्थात इनका जन्म हुआ है नौ दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में। जी हाँ, इस बिंदु को ध्यान में रखेंगे, यह एग्जाम में वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो है ना इसी से बनती है। चलिए यहाँ पर निधन मतलब मृत्यु, तीस दिसंबर उन्नीस सौ नब्बे में इनका मृत्यु हो गई है। जन्म स्थान अर्थात इनका जन्म कहाँ हुआ है, किस स्थान पर हुआ है, तो लखनऊ उत्तर प्रदेश, लखनऊ उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ है। पिता अर्थात इनके पिता कौन है, हरदेव सहाय इनके पिता है जो एक शिक्षक थे। चलिए यहाँ तक देखने को मिल रहा है शिक्षा, अर्थात इनके शिक्षा कहाँ से हुआ है, तो ये जो है ना एम ए अंग्रेजी में किए हुए हैं, ठीक है ना, लखनऊ विश्वविद्यालय से। और विशेष अभिरुचि, इनका रुचि किस चीज़ में, किस भाग में, किस जो है ना क्षेत्र में रहा, तो संगीत सुनना और फिल्में देखना। सबसे प्रथम इनके जो रुचि थी वह संगीत सुनना और फिल्में देखना, अर्थात ये संगीतमय व्यक्ति थे। यहाँ पर गतिविधि देखने को मिल रहा है अपनी और क्या है ना समकालीन कविता के वाचन के लिए कौमुदी नामक कविता केंद्र की स्थापना और संचालन किए, ठीक है। आगे बात करते हैं इनके जो है ना सम्मान, इज्जत, प्रतिष्ठा। लोग क्या ना भूल गए हैं कि भूल गए हैं के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार इनको मिला। ये लिखे हुए हैं, लोग भूल गए हैं, उस चीज़ के लिए इनको क्या मिला है, अकादमी पुरस्कार मिला है, साहित्य अकादमी पुरस्कार। चलिए वृत्ति, मानसिक कार्य क्या है ना, प-, पत्रकारिता, ठीक है ना, यहाँ पर क्या मिला है, पत्रकारिता, यहाँ पर देखने को मिला पत्रकारिता। नवजीवन से आरंभ, फिर क्या ना समाचार विभाग है, हाँ आकाशवाणी नई दिल्ली और क्या ना फिर नव भारत, इस तरह की बहुत सारा जो है ना ऑप्शन ये इनके मनोवृत्ति में है। जैसे उन्नीस सौ उनासी से क्या है ना उन्नीस सौ बिरासी तक दिनमान, इस तरह के बहुत सारा चीज़ है। आगे क्या देखने को मिल रहा है यहाँ पर कि भारतीय प्रेस परिषद के सदस्य भी ये रहे हैं। जी हाँ, अब कृति है, इनके कृति के बारे में देख लेते हैं। कविता, कविता दूसरा क्या ना सप्तक में एक कवि के रूप में शामिल, सीढ़ियों पर धूप में, आत्महत्या के विरुद्ध, इस तरह के जो है ना बहुत सारे क्या ना ये कृतियाँ इनका है। जिस तरह से यहाँ का देखने को मिल रहा है, इस बिंदु को थोड़ी सी ध्यान देंगे, याद कर लेंगे, ठीक है ना। यह इसमें से वस्तुनिष्ठ जो है ना प्रश्न बनने की आशाएं हैं।
इस तरह की बात है। लास्ट में क्या कहते हैं, इस सब के अतिरिक्त जो है ना अनुवाद कार्य भी किए। संपूर्ण रचना वाली छह क्या ना खंडों में राजकमल प्रकाशन नई दिल्ली से प्रकाशित किए हुए थे। जी हाँ, यहाँ तक समझ में आ गया होगा आपको इनके जीवन के बारे में। चलिए यहाँ से हम इनके कविता की तरफ चलते हैं, अधिनायक। चलिए चलिए यहाँ पर हम देखने को मिल रहा है अधिनायक जो रघुवीर सहाय जी लिखे हैं। चलिए इनके काव्य के बारे में देख लेते हैं कि काव्य के माध्यम से अर्थात पंक्ति के माध्यम से क्या बताना चाहते हैं। चलिए यहाँ पर देखने को मिल रहा है क्या कहते हैं कि राष्ट्रगीत में भला कौन वह भारत भाग्य विधाता है, फटा सुथना पहने जिसका गुण हर्चना गाता है। यहाँ पर देखने को मिल रहा है जो ना सुथना, सुथना मतलब होता है फटा हुआ हाफ पैंट, हर्चना मतलब होता है गरीब इंसान, अर्थात जो है ना आ, मतलब यहाँ पर कहें तो अभाव से ग्रस्त है, वैसे उस तरह के इंसान जो वह किसी काम में जो है ना करने की रुचि नहीं है और बहुत ही क्या ना गरीब है। तो क्या कहना चाहते हैं यहाँ पर कवि कि राष्ट्रगीत में भला कौन वह भारत भाग्य विधाता है, फटा सुथना पहने जिसका गुण हर्चना गाता है। अर्थात यहाँ कहते हैं कि वह कौन विद्यार्थी है जो फटा, वो क्या ना, जो फटा पैंट राष्ट्रगीत गाता है, फटा पैंट पहनकर जो है ना क्या करता है, राष्ट्रगीत गाता है और वहीं भी भारत का भाग्य विधाता है। जी हाँ, यहाँ तक समझ में आ गया होगा। आगे क्या कहते हैं कवि, मखमल टमटम बलम तुरही पगड़ी छत्र चंवर के साथ, तोप छुड़ाकर ढोल बजाकर जय जय कौन कराता है। क्या बात है, यहाँ पर क्या कहना चाह रहे हैं कि वह कौन सा, कवि क्या कहते हैं कि वह कौन सा इंसान है, वह कौन सा इंसान है, वह कौन सा इंसान है जो, ठीक है ना, मखमल क्या कहते हैं, जो मखमल टमटम बलम तुरही, ठीक है ना, पगड़ी, क्या क्या पगड़ी, छतरी एवं चंवर लगाकर तोप को छुड़ाकर अर्थात तोप चलाकर ढोल नगाड़ा बजाकर जय जयकारा कराता है। क्या बात है। आगे देखिए, आगे क्या कहते हैं, किस तरह की ये जो है ना बातें कर रहे हैं कवि। आगे क्या कह रहे हैं, पूरब पश्चिम से आते हैं नंगे बूचे नर कंकाल, सिंहासन पर बैठा उनके तमगी कौन लगाता है। अर्थात क्या कहना चाहते हैं यहाँ से, पूरब पश्चिम मतलब यहाँ पूरब पश्चिम दिशा मतलब कि चारों दिशाओं से, सभी दिशाओं से मतलब क्या, सभी दिशाओं से आने वाले जनता, सभी दिशाओं से क्या है ना आने वाले कौन, जनता, सभी दिशाओं से आने वाले जनता न, क्या कहते हैं, वह नंगे पाँव है। कैसे है जी? तो नंगे पाँव है। और किस समान है? तो नर कंकाल है। समझिए वह पूरा बिल्कुल रूप से गरीब है, नर कंकाल है, उस रूप में दिखाई दे रहे हैं जिसे कोई सहारा नहीं करने वाले हैं। तथा सिंहासन पर बैठा, क्या है ना, और सिंहासन पर बैठा नेता उसकी जो है ना कमाई का अधिकांश भाग हड़प लेता है। वह गरीब जो है ना कंकाल वाले, गरीब कंकाल, नर कंकाल इंसान है जिसका कमाई का आधे भाग जो है ना कौन हड़प लेता है? तो क्या है ना सिंहासन पर बैठे लोग क्या ना क्या कर लेता है, हड़प लेता है। चलिए आगे आपको जो है ना बढ़ते हैं, क्या कहना चाहते हैं आगे पंक्ति के माध्यम से। चलिए, कौन कौन है वह जन जन जनगण मन अधिनायक, वह महाबली डरा हुआ मन बेमन जिसका बजा रोज बजाता है। क्या कहते हैं यहाँ पर, कौन कौन है, मतलब यहाँ कहते हैं कवि कि कौन कौन है, ठीक है ना, जनगण मन अधिनायक अर्थात जनगण मन अधिनायक अर्थात ये अकेला नहीं है, अनेक है। कवि का कहना है कि कौन कौन है, मतलब कि वह जो है ना अधिनायक में जनगण जन मन अधिनायक जो कहते हैं में, यह अकेला नहीं है, अर्थात बहुत महाबली है। ये क्या है, महाबली है, अनेक है। ये क्या है, अनेक है, अकेला नहीं है, अर्थात क्या है, ये महाबली है। बाकी जनता क्या है ना, बाकी क्या है ना, जनता, जनता क्या है ना डरी हुई है और बिना इच्छा का, बेमन, बिना इच्छा का जो है ना राष्ट्रीय गान बजाती रहती है, बजाती रहती है, बिना जो है ना इच्छा का, बिना चाह का, बेमन, ठीक है ना, जिस तरह से क्या राष्ट्रीय गान बजाती रहती है, अर्थात उसे पता नहीं रहता है, फिर भी क्या है ना राष्ट्रगान के प्रति जनगण मन अधिनायक की जय हो, भारत भाग्य विधाता, इस तरह से वह राष्ट्रगान को जो है ना सुनता भी है। और वैसे विद्यार्थी जो है ना बिल्कुल रूप से गरीब है, बिल्कुल रूप से क्या है ना गरीब है, वो भी क्या है ना इस चीज़ में शामिल होकर के राष्ट्रगान को सुशोभित करता है। कवि यह दिखाना चाहते हैं यहाँ पर कि जो जीवन में क्या है ना, जो जीवन में अपने, जो जीवन में अपने, ठीक है ना, कुछ समझ नहीं पाते हैं, फिर भी गरीब होकर राष्ट्रगान के प्रति क्या रहते हैं, सचेत रहते हैं। क्या रहते हैं, तो सचेत रहते हैं, मतलब सावधान रहते हैं। वह राष्ट्रगान के प्रति रुचि लेते नहीं है, पर कि लेते भी है और नहीं भी लेते हैं, पर उस समुदाय में, उस समूह में जो है ना शामिल जरूर हो जाता है। उस समूह में जो क्या है ना बहुत जल्दी से शामिल हो जाते हैं।
ताकि वह राष्ट्र के प्रति वह राष्ट्रगान को जो है ना गुणगान करता है। चलिए यहाँ तक समझ में आ गया होगा। चलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि प्रेस और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि नई जो नया वीडियो रहेगा उसका नोटिफिकेशन आप तक नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। चलिए फिर से मिलते हैं आगे नेक्स्ट वीडियो में।